shahrukh khan की फिल्म pathaan अपने पहले ही दिन बम्पर कमाई करके कामयाबी हासिल कर चुकी है। किंग खान की इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड बना दिया है। हैरानी वाली बात यह है कि shahrukh khan की ये फिल्म उस वक्त शानदार कमाई कर रही है जब इस फिल्म को रिलीज होने से पहले ही विरोध और बॉयकॉट का सामना करना पड़ा था। इतना ही नहीं, इस फिल्म को लेकर के मेकर्स ने कोई भी प्रमोशन भारत में नहीं किया। मगर ये फिल्म आखिर हिट कैसे हो गई? आपको जानकर के हैरानी होगी कि अकेले shahrukh khan ने इस फिल्म का प्रमोशन किया था। इस फिल्म के प्रमोशन की जिम्मेदारी अकेले shahrukh khan ने उठाई थी। जी हाँ, जब से pathaan का टीजर और पोस्टर रिलीज हुआ तब से ही किंग खान ने फिल्म का प्रमोशन करना शुरू कर दिया था। दरअसल उन्होंने सोशल मीडिया के जरिए फैंस से रूबरू होकर फिल्म pathaan का जम करके प्रमोशन किया। shahrukh khan ने फिल्म pathaan के टीजर से ही सोशल मीडिया पर फैंस से बातचीत करना शुरू किया। उन्होंने कई मौके पर #AskSRK session रखा। इस सेशन में shahrukh khan ने न केवल फैंस से बातचीत की बल्कि फिल्म pathaan को जोरों शोरों से प्रमोट भी किया। उन्होंने अपने फैंस से फिल्म को देखने के लिए अनुरोध किया, साथ ही pathaan और उनकी निजी जिंदगी से जुड़ी कई बातें भी बताईं। इस तरह shahrukh khan ने अकेले अपने दम पर pathaan का प्रमोशन किया। आपको बता दें कि pathaan के फर्स्ट डे फर्स्ट शो को देखते हुए 300 शो को बढ़ा दिया है। इसके साथ ही shahrukh khan की ये फिल्म स्क्रीन आउट के मामले में बॉलीवुड की सबसे बड़ी हिंदी फिल्म बन चुकी है। 300 शोज बढ़ाने के बाद अब pathaan की कुल स्क्रीनिंग की संख्या 8000 हो चुकी है, जिसमें 5500 स्क्रीन भारत में और 2500 स्क्रीन विदेश में रिलीज की गई है।